तत्वदृष्टि से बंधन मुक्ति, ऑडियो नंबर पाँच। कौन बड़ा, कौन छोटा, इसका निश्चय भी निसंकोच नहीं किया जा सकता है। पाँच फुट की लकड़ी छः फुट वाली की तुलना में छोटी है और चार फुट वाली की तुलना में बड़ी। एक फुट मोटाई वाले तने की तुलना में दो फुट वाला मोटा अधिक है और दो फुट वाले की तुलना में एक फुट वाला पतला। वह वस्तुतः मोटा है या पतला, ऐसा कुछ नहीं कहा जा सकता। तुलना बदलते ही यह छोटा और बड़ा होना, पतला और मोटा होना भी सहज ही बदल जाएगा। कौन धनी है और कौन निर्धन, कौन सुखी है, कौन दुखी, कौन संत है, कौन ज्ञानी है, कौन अज्ञानी, कौन सदाचारी है, कौन दुराचारी, इसका निर्णय अनायास ही कर सकना असंभव है। इस प्रकार का निर्धारण करने से पूर्व यह देखना होगा कि किसकी तुलना में निर्णय किया जाए। नितांत निर्धन की तुलना में वह धनी है जिसके पास पेट भरने के साधन हैं, किंतु लक्षाधीश की तुलना में वह निर्धन ही है जिसे दस कष्ट हैं, उसकी तुलना में तीन कष्ट वाला सुखी है, पर एक कष्ट वाले की तुलना में वह भी दुखी है। वस्तुतः कौन सुखी और कौन दुखी है, यह नहीं कहा जा सकता। डाकू की तुलना में चोर सहृदय है, किंतु उठाईगिर की तुलना में यह वह भी अधिक दुष्ट है। एक सामान्य नागरिक की तुलना में उठाईगिर भी दुष्ट है, जबकि वह सामान्य नागरिक भी संत की तुलना में पिछड़ा हुआ और गया गुजरा है। संत भी किसी महासंत, आत्मत्यागी, शहीद की तुलना में हल्का बैठेगा। अपेक्षा से ही हम किसी वस्तु, व्यक्ति या परिस्थिति का मूल्यांकन करते हैं। तुलना की एक मोटी कसौटी हमारे पास है, जिससे किसी निष्कर्ष पर पहुँचा जा सकता है, जिसके बारे में वह निर्धारण किया गया है, वे वस्तुतः क्या है, इसका पता लगाना अपनी ज्ञानेंद्रियों के लिए, जिनमें मस्तिष्क भी सम्मिलित है, अति कठिन है, क्योंकि वे सभी अपूर्ण और सीमित हैं। कई अर्थों में तो उन्हें भ्रांत भी कहा जा सकता है। सिनेमा के पर्दे पर तस्वीरें चलती फिरती दिखाई देती हैं, वस्तुतः वे स्थिर होती हैं। उनके बदलने का क्रम ही इतना तेज होता है कि आँखें उसे ठीक तरह पकड़ नहीं पाती, आवृत्तियों को ही हाथ पैर हिलाती, बोलती, गाती समझ बैठती हैं। अक्सर हमारी अनुभूतियाँ वस्तु स्थिति से सर्वथा उल्टा होती हैं। इंद्रियाँ अपूर्ण ही नहीं, कई बार तो वे भ्रामक सूचनाएँ देकर हमें ठगती भी हैं। उनके ऊपर निर्भर रहकर प्रत्यक्षवाद को आधार मानकर शाश्वत सत्य को प्राप्त करना तो दूर, समझ सकना भी संभव नहीं होता। उदाहरण के लिए प्रकाश को ही ले। प्रकाश क्या है?
उसे विद्युत चुंबकीय लहरों का बवंडर ही कहा जा सकता है। वह कितना मंद या तीव्र है, यह तो उसकी मात्रा पर निर्भर है, पर उसकी चाल सदा एक सी रहती है। एक सेकंड में वह एक लाख छियासी हजार मील की गति से दौड़ते रहने वाला पदार्थ है। प्रकाश किरणों में सात रंग होते हैं। इन्हीं के सम्मिश्रण से हल्के भारी अनेकानेक रंगों का सृजन होता है। कोई रंग नहीं दुनिया में। यह बात कहने सुनने और जानने मानने में बड़ी विचित्र लगेगी कि संसार के किसी पदार्थ में कोई रंग नहीं है, हर वस्तु रंगहीन है। किंतु यह विशेषता अवश्य है कि प्रकाश की किरणों में जो रंग है, उनमें से किसी को स्वीकार करें अथवा किसी को लौटा दें। बस इसी कारण हमें विभिन्न वस्तुएँ विभिन्न रंगों की दिखती हैं। पदार्थ जिस रंग की किरणों को अपने में सोखता नहीं, वे उससे टकराकर वापस लौटती हैं। वापसी में वे हमारी आँखों से टकराती हैं और हम उस टकराव को पदार्थ का अमुक रंग होने के रूप में अनुभव करते हैं। पौधे वस्तुतः हरे नहीं होते, उनका कोई रंग नहीं है। हर पौधा सर्वथा बिना रंग का है, पर उसमें प्रकाश की हरी किरणें सोखने की शक्ति नहीं होती, अस्तु वे उसमें प्रवेश नहीं कर पाती। वापस लौटते हुए हमारी आँखों को इस भ्रम में डाल जाती हैं कि वे पौधे हरे होते हैं। हम उसी छलावे को शाश्वत सत्य मानते रहते हैं और प्रसंग आने का पूरा जोर लगाकर यह सिद्ध करते रहते हैं कि पौधे निश्चित रूप से हरे होते हैं। कोई उससे भिन्न बात करे तो हँसी उसी की बुद्धि पर आवेगी, भ्रांत और दुराग्रही उसी को कहेंगे। यह जानने और मानने का कोई मोटा आधार दिखाई नहीं पड़ता है कि हमारी ही आँखें धोखा खा रही हैं, प्रकृति की जादूगरी कलाबाजी हमें ही छल रही है। पेड़ का तो उदाहरण मात्र दिया गया। हर पदार्थ के बारे में हम रंगों के संबंध में ऐसे ही भ्रम जंजाल में जकड़े हुए हैं। जिन आँखों को प्रामाणिक मानते हैं, जिस मस्तिष्क की विवेचना पर विश्वास करते हैं, यदि वही भ्रमग्रस्त होकर हमें झुठलाने लगे तो फिर हमारा प्रत्यक्षवाद को तथ्य मानने का आग्रह बेतरह धूल दूषित हो जाता है।